हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने YouTube channel exam elite zone में। आज हम लोग इस वीडियो में cgl 2023 tier 1 के मैथ के पेपर को आज हम लोग सॉल्व करेंगे, जो हमारा 20 जुलाई 2023 के सेकंड शिफ्ट का पेपर है। इसके 25 के 25 सवालों को आज हम लोग सॉल्व करेंगे और जानेंगे कैसे कम से कम समय में एग्जाम में हम इस सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को अंत तक अब देखते हैं तो आप पाएंगे कि इस शिफ्ट के पेपर को आप 12 से 13 मिनट, मतलब आसान बेसिक से सॉल्व करेंगे तो 12 से 13 मिनट में सॉल्व कर सकते हैं। अगर फास्टली सॉल्व करें 10 से 12 मिनट में भी इस सवाल क्वेश्चन को, सारे सवालों को सॉल्व कर सकते हैं। मैं जिस मेथड से बताता हूं उस मेथड से अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं तो, तो काफी ही इंपॉर्टेंट सेशन है उस छात्रों के लिए जो ssc के आने वाले एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले और सारे इस 25 क्वेश्चन को आप अंत तक अवश्य देखिएगा, जिससे आपको हर एक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आए। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं वीडियो को और पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये सवाल में कहा गया है फाइव वाई प्लस वन बट्टे फाइव वाई प्लस फाइव बट्टे वाई का वैल्यू इलेवन दिया है, तो हम अगर निकालना चाहें यहाँ से वाई बट्टे वन वाई प्लस वन बट्टे वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, इलेवन बट्टे फाइव। हमें सवाल में कहा गया वाई स्क्वायर प्लस वन बट्टे वाई स्क्वायर के वैल्यू निकालना है, तो वाई स्क्वायर प्लस वन बट्टे वाई की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो ये जाएगा वाई स्क्वायर प्लस वन बट्टे वाई स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर मतलब इलेवन बट्टे फाइव का होल स्क्वायर माइनस का टू, मतलब एक सौ इक्कीस बट्टे पच्चीस माइनस दो, पच्चीस हो जाएगा एलसीएम, एक सौ एक सौ इक्कीस माइनस पचास कितना हो जाएगा आपका इकहत्तर, इकहत्तर बट्टे कितना हो जाएगा पचास, इकहत्तर बट्टे पचास को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए तो कितना हो जाएगा दो पूर्णांक इक्कीस बट्टे पच्चीस, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर दो में कहा गया है कि जो जो है पाई चार्ट को अध्ययन करना है और कहा गया है इस सवाल का आंसर दीजिए कि स्कूल द्वारा दान से, सॉरी, स्कूल द्वारा दान से अर्जित फंड और सरकारी एजेंसी से प्राप्त फंड के बीच कितने का अंतर है। देखिए entire fund that the school gets from the different source is equal to ten lakh. ठीक है, तो हमसे सवाल में कहा गया है दान से प्राप्त, दान कितना है 35% और सरकारी एजेंसी से प्राप्त फंड, तो गवर्नमेंट एजेंसी से प्राप्त फंड, देखिए 35% और 12% का डिफरेंस कितना हो जाएगा आपका 23%। इसी 23% का आपका वैल्यू निकालना है। पूरा फंड कितना है 10 लाख का, 10% कितना 10 लाख का दो लाख तीस हजार, ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट होगा। इस तरह से आप परसेंटेज पर डिफरेंस निकाल लीजिए, उसके बाद जो वैल्यू निकालना है वो निकाल लीजिए। क्वेश्चन नंबर दो कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर तीन को देखेंगे। एक विक्रेता अपने फल को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन फिर भी वह पांच पूर्णांक पांच बट्टे उन्नीस का लाभ प्राप्त करता है, तो एक केजी के बजाय कितने फल देता है। देखिए यहाँ पर कहा क्रय मूल्य पे ही बेचा जाता है, सिंपल है, जो वाट दे रहा होगा वाट में कमी दे रहा होगा, इसीलिए वो उसको प्रॉफिट हो रहा है। तो कहा गया एक किलो के बजाय कितने केजी मतलब कितने ग्राम देगा, तो देखिए इसको हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने कितना हो जाएगा एक बट्टे उन्नीस। ठीक है, एक बट्टे उन्नीस होगा फ्रैक्शन है, मतलब उन्नीस रुपये के सामान को कितना बेचेगा तो बीस रुपया में, तब जाकर के पांच पूर्णांक पांच बट्टे उन्नीस रुपीज का लाभ होगा, पांच परसेंट का लाभ होगा, मतलब उन्नीस रुपीज का सामान को कितना बेचेगा बीस रुपीज में। लेकिन अगर वाट का यूज करना होगा तो क्या होगा बीस ग्राम, बीस ग्राम के सामान को कितना बेचेगा उन्नीस ग्राम में। ठीक है, हमसे कहा गया हजार ग्राम का सामान, मतलब इसको हम पचास से मल्टीप्लाई कर दिए तो कितना जाएगा, पचास से मल्टीप्लाई कर दिए मतलब हजार ग्राम के जगह पर कितना करेगा, उन्नीस पचे पंचानवे, मतलब नौ सौ पचास ग्राम ही यूज कर पाएगा। सिंपल है, इस तरह से आप सॉल्व कर सकते थे। Question number one, option number one आपका करेक्ट होगा। देखिए अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन से है, seven point five into seventeen point two divided by one eight point six plus fifty nine point five of one by seventeen minus five बटे टू ऑफ फाइव। देखिए सॉल्व कीजिए इसको, तो पहले ये कट जाएगा, देखिए आपको दो बार में कट जाएगा। फिर क्या होगा, सेवन, सेवन पॉइंट फाइव को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना हो जाएगा पंद्रह। पर देखिए इसको डिवाइड कीजिए, सत्रह दूनी सॉरी सत्रह तिया इक्यावन और पॉइंट और सत्रह पाँच पचासी, ठीक है थ्री पॉइंट फाइव, मतलब इसको ऐसे लिख लीजिए सेवन बट्टे दो माइनस इसको लिख लीजिए पैंतीस बट्टे दो। तो देखिए सेवन बट्टे दो माइनस पैंतीस बट्टे दो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस माइनस अट्ठाईस बट्टे दो मतलब माइनस चौदह, माइनस चौदह मतलब पंद्रह माइनस चौदह कितना हो जाएगा एक। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर पांच में देखिए, पांच में कहा गया एक फैक्ट्री में रायमा एक काम को पंद्रह दिन में पूरा करती जबकि जोई उसे दस दिन में पूरा करती है। फैक्ट्री मैनेजर को जल्द से जल्द काम पूरा करना है और इसलिए वह जोई और रायमा को एक साथ काम करने का आदेश देता है, तो काम को पूरा होने में कितना समय लगेगा। देखिए क्वेश्चन सिर्फ लंबा लैंग्वेज में किया है, क्वेश्चन सब साथ आसान है। देखिए रायमा को हम डिनोट करते हैं आर से, काम को पंद्रह दिन में कर देती है, जबकि जोई को हम जैसे डिनोट कर रहे हैं, जोई जो दस दिन में काम को कर देती है। कहा गया सवाल में इस दोनों मिलकर के काम को कितने दिन में करेगी। तो देखिए इसका दोनों का एलसीएम लीजिएगा होगा तीस, इसका क्षमता हो जाएगा दो, इसका क्षमता हो जाएगा तीन, मतलब तीस बट्टे पाँच। कितने दिन में कंप्लीट करेगा तो छह दिन में कंप्लीट करेगा। सिंपल सा ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर छह में देखेंगे ए बी सी एक काम को दस, पंद्रह और बीस दिन में पूरा कर सकता है। उन्होंने उस काम को एक साथ मिलकर पूरा किया और मजदूरी के रूप में छब्बीस सौ रुपये प्राप्त हुए। सी की मजदूरी कितना होगा। मजदूरी जो बटेगा वह क्या बटेगा, उसके क्षमता के हिसाब से बढ़ता है। सभी का क्षमता निकालना पड़ेगा हमको। ए काम को दस दिन में करता है, बी काम को पंद्रह दिन में करता है और सी काम को बीस दिन में करता है। सभी का एलसीएम कितना हो जाएगा साठ, साठ हमारा एलसीएम जगह, ये जगह छह, ये जगह चार और इसकी क्षमता हो जाएगी तीन। ठीक है, क्षमता कैसे निकालते हैं हम लोग, टोटल जो हमारा एलसीएम आए वो उसके जो जितने दिन में काम कंप्लीट करता है उसे डिवाइड करते हैं। तो साठ बटे दस यानी कि छः, बी की क्षमता हो जाएगा साठ बटे पंद्रह चार और सी की क्षमता हो जाएगा बीस बटे सॉरी साठ बटे बीस मतलब तीन। अब देखिए तीनों किस रेशियो में डिवाइड होगा, six ratio four ratio three. ठीक है, छब्बीस सौ रुपया मजदूरी हुआ है सभी मिलाकर के, तो सी की क्षमता, सी को कितना मिलेगा तो तीन यूनिट, तो कितना है दस तीन तेरह, मतलब तेरह यूनिट की वैल्यू दिया है आपको छब्बीस सौ रुपया। ठीक है, एक यूनिट का कितना हो जाएगा आपका दो सौ रुपया, तीन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा छह सौ रुपया। सिंपल है, ऑप्शन नंबर तीन आपको करेक्ट होगा। आप लोगों को समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पे। एक ठोस शंकु जिसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल उसके आधार के क्षेत्रफल के दोगुना है। देखिए शंकु का क्षेत्रफल क्या होता है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल मतलब लेटरल सरफेस एरिया क्या होता है पाई आर एल।
उसके क्या है, आधार के क्षेत्रफल से दोगुना, मतलब आधार क्षेत्रफल क्या होता है, सर्कुलर होता है, आधार क्षेत्रफल शंकु है, शंकु का आधा हिस्सा होता है, मतलब सर्कुलर होता है, सर्कुलर क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर। ठीक है, आगे कहा गया तिर्यक ऊंचाई सिक्स रूट थ्री है तो उसकी ऊंचाई आपको निकालना है। देखिए पाई आर से पाई आर हो जाएगा कैंसिल, फिर बचेगा यहाँ पर आपको आर। ठीक, देखिए एल का वैल्यू आपको दिया हुआ है six root under three is equal to कितना है आपको इधर टू आर. ठीक है, मतलब ये हो जाएगा थ्री रूट अंडर थ्री आपका आ जाएगा रेडियस। हमसे पूछा गया है क्या, हाइट। देखिए शंकु है, शंकु का हाइट निकालना है, अगर ये शंकु है ऐसे देख लीजिए तो हाइट कैसे हो जाएगा, जो लेटरल सरफेस, जो लेटरल सलेंट हाइट है, सलेंट हाइट का स्क्वायर माइनस इतना का, देखिए रूट अंडर सलेंट हाइट कितना हो जाएगा, सिक्स रूट अंडर सिक्स का स्क्वायर कितना होगा, छत्तीस दिया एक सौ आठ माइनस जो इसका रेडियस है उसका स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस। ठीक है, अब एक सौ आठ में से सत्ताईस को आपको माइनस करेंगे कितना हो जाएगा आपको एट्टी वन, एट्टी वन कोड से निकालेंगे कितना हो जाएगा नाइन, ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर आठ को देखेंगे, एक चोर एक पुलिसकर्मी द्वारा पीछा किया जाता है, उनके बीच की दूरी तीन किलोमीटर है, पुलिसकर्मी की चाल पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है और चोर की चाल है साठ किलोमीटर प्रति घंटा है। पुलिसकर्मी चोर को तब पकड़ा, तब पकड़ा जाएगा जब चोर डैश किलोमीटर की दूरी तय कर चुका होगा। तो हम सबसे पहले ये निकालेंगे कि चोर कितने देर में पकड़ा गया। तो दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, तीन किलोमीटर का। दोनों का इक्विवेलेंट स्पीड क्या होगा, दोनों का डिफरेंस मतलब पंद्रह, मतलब पचहत्तर बना करेंगे कितना जाएगा पंद्रह, तो ये जाएगा कितना एक बट्टे पांच घंटा, मतलब एक बट्टे पांच घंटे के बाद क्या होगा, चोर पकड़ा जाता है। तो चोर साठ की स्पीड से भाग रहा है तो कितना दूरी कवर कर लेगा एक बट्टे पांच घंटे में, इसको साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना जाएगा आपको बारह किलोमीटर तक क्या होगा, चोर आगे भाग चुका होगा। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर नौ में कहा गया है निम्नलिखित त्रिकोणमितीय व्यंजक का मान निकालना है, cot eighty five plus cos seventy five. तो देखिए इसमें इसको कैसे लिखिए, कॉट ninety degree minus five degree लिख सकते हैं, एक मिनट सॉरी, देखिए कॉट, हाँ सही था, कॉट हम एट्टी फाइव को लिख सकते हैं nine ninety degree minus five degree plus cos को हम लिख सकते हैं नाइन्टी डिग्री माइनस पंद्रह डिग्री। ठीक है, आपको पता है cot ninety degree minus theta equal to क्या होता है, टेन थीटा, मतलब tan five degree plus cos ninety degree minus theta equal to का साइन थीटा, मतलब साइन पंद्रह डिग्री। सिंपल है, ये सिंपल था, कुछ था नहीं। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। इस तरह सवाल आप सेकंडों में सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अगला सवाल है, प्रत्येक में प्रत्येक तीस परसेंट की दो क्रमिक वृद्धि, प्रत्येक तीस परसेंट की दो क्रमिक कमी से कितने प्रतिशत अधिक है। तीस परसेंट दो क्रमिक वृद्धि का मतलब क्या होगा, तीस प्लस तीस प्लस नौ मतलब सिक्सटी नाइन परसेंट। समझ कैसे निकाल रहे हैं हम लोग, x plus y plus x y बट्टे हंड्रेड। अगर दो कमी होगा तो यहाँ पर हम माइनस कर देंगे, वृद्धि होगा तो प्लस कर लेते हैं। दो क्रमिक कमी मतलब तीस प्लस तीस और माइनस कितना हो जाएगा नौ, मतलब फिफ्टी नाइन। ये जो है सिक्सटी नाइन फिफ्टी वन से कितना परसेंट अधिक है वही निकालना है, मतलब फिफ्टी वन कितना अधिक है अठारह इंटू हंड्रेड।
ठीक है, तो इसको आप पचास मान लीजिए तो कितना होगा, छत्तीस परसेंट, छत्तीस परसेंट से यहाँ पर पचास किए हैं, मतलब संख्या घटा है तो इसका वैल्यू क्या होगा, घट गया है, मतलब छत्तीस परसेंट से हल्का कम, छत्तीस परसेंट थोड़ा सा कम, तो छत्तीस परसेंट के आसपास, मतलब fifty, thirty five point two nine correct answer होगा option number C. Question number ग्यारह में दिया गया है, दिए गए दंड आरेख का ध्यानपूर्वक अध्ययन करना है और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। कंपनी पी की मांग कंपनी क्यू की मांग के कितनी प्रतिशत है? देखिए मांग मतलब डिमांड जो है नीले वाला पार्ट में है, तो कंपनी पी का जो मांग है कितना है, बत्तीस सौ छिहत्तर, बत्तीस सौ छिहत्तर कंपनी क्यू के डिमांड का कितना परसेंट है वही निकालना है, पैंतालीस पचास इंटू हंड्रेड। ठीक है, सिंपल है। अब इसको आप माइनस डिवाइड कर लीजिए, करिएगा देखिए सात तेरह दो पंद्रह अठारह नौ से कट रहा है, नौ छः पैंतालीस, नहीं पाँच से नहीं कटेगा आपको, पहले पाँच इसको काट लीजिए, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच एक पाँच दूनी दस। ठीक है, अब जो है इसको डिवाइड कीजिए, सात से कट रहा है तेरह दूनी सात से कट तेरह सत्ते इक्यानवे, सात चौका अट्ठाईस, सात छः बयालीस, सात आठ छप्पन, फिर तेरह से काटे तेरह तिया उनचालीस और तेरह छक्का अठहत्तर, छत्तीस इंटू टू मतलब seventy two percent, option number चार आपका करेक्ट होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कहा गया है, एक दुकानदार एक विशेष प्रकार के उत्पाद को बेचने के लिए नीचे दी गई तीन योजनाओं की पेशकश करता है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना अधिकतम छूट प्रतिशत प्रदान करती है? छह खरीदिए और चार मुफ्त पाइए, कितना परसेंट छूट हुआ? मतलब चार सामान मुफ्त मिलता है कितने में से, तो छह प्लस चार दस, दस में से, मतलब इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करिए मतलब कितना होगा, अब ऑप्शन नंबर ए, तो ए स्कीम से चालीस परसेंट की छूट मिलती है। बी स्कीम से क्या है, पांच खरीदिए पांच मुफ्त पाइए, मतलब पांच मुफ्त मिलेगा कितने में से, दस में से, तो ये कितना परसेंट हो जाएगा, मतलब इसको हो जाएगा आपका पचास प्रतिशत। ऑप्शन सी में कहा गया है अठारह और चौबीस की दो क्रमागत छूटे, तो अठारह चौबीस कितना होता है, बयालीस, बयालीस माइनस करेंगे कितना, अठारह इंटू चौबीस बट्टे हंड्रेड, यही होगा। तो देखिए आपसे पूछा गया सबसे अधिकतम छूट किसमें मिलता है, देखिए ए में चालीस परसेंट मिलता है तो ए में नहीं हुआ। देखिएगा स्कीम सी में बयालीस से कम मिल रहा है तो ऑप्शन सी भी नहीं होगा, मतलब स्कीम सी भी नहीं होगा। सबसे अधिकतम छूट किसमें मिल रहा है, स्कीम बी में, तो स्कीम बी मतलब ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह में कहा गया है एक पुरुष किसी काम को दस दिन में और एक महिला उसे बारह दिन में पूरा कर सकते हो, बताइए कि एक पुरुष और एक महिला काम को साथ मिलकर कितने दिन में करेगा। एक पुरुष काम को दस दिन में, एक वोमेन्स काम को बारह दिन में, दोनों मिलकर के काम को कितने दिन में करेगा। सिंपल है, आप इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, मतलब कितना हो जाएगा साठ बट्टे ग्यारह। एकदम बेसिक अगर क्लियर है तो आप इस वाले को सेकेंडों में सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टीन्थ का अगर ए बी और बी सी इस तरह का दिया हुआ है तो B equal to ninety six, तो निम्नलिखित में से कौन ए और सी के मानों का एक संभावित युग्म हो सकता है। मतलब देखिए ए बट्टे B is equal to B बट्टे सी है, ठीक है, तो ए और सी के संभावित मान ऑप्शन को चूज करके आप चेक कर सकते हैं। तो देखिए बी का वैल्यू आप यहाँ पुट कीजिए, देखिए ए का वैल्यू अगर बत्तीस है तो बी का वैल्यू हमें दिया है नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स लिखिए, ठीक है, तो नाइन्टी सिक्स ये कितना रेशियो हो रहा है, वन बट्टे थ्री का, तो 96 का थ्री टाइम्स वन ट्वेंटी एट है, two sorry two eighty eight है। देखिए तो तीन से कट रहेगा, छह अठारह, नौ से अट्ठाईस, मतलब एक बट्टे तीन आ रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर एक ही आपका करेक्ट होगा। अगर ऑप्शन ए में ये नहीं रहता तो सभी को चेक करना पड़ता है, सभी को चेक ऐसे ही कर सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कहा गया है टू टेन ए बट्टे one plus tan square equal to formula, direct formula है ये साइन टू ए। अब ये डायरेक्ट फार्मूला है तो फार्मूला से आप इसको ऑप्शन नंबर दो करेक्ट होता है। अगर आपको फार्मूला नहीं याद है या फिर नहीं पता है तो आप इसको वैल्यू पुट कर, एंगल के वैल्यू पुट करके भी इसका आंसर निकाल सकते हैं। देखिए एक वैल्यू पुट कीजिए forty five degree, forty five put करेंगे कितना होगा, टेन फोर्टी फाइव वैल्यू कितना होता है वन, वन बट्टे ऊपर होगा टू, ठीक है, इंटू वन, नीचे में क्या जाएगा वन प्लस वन मतलब टू, टू बाई टू मतलब वैल्यू कितना हो जाएगा वन। अब चेक कीजिए फोर्टी फाइव पुट के इसका वैल्यू वन आता है। देखिए एक इसका कॉस फोर्टी फाइव वैल्यू वन नहीं होता है, साइन फोर्टी फाइव वैल्यू वन नहीं होता है और कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितना होगा जीरो होता है। तो ऑप्शन नंबर टू साइन नाइन्टी हो जाएगा, यहाँ साइन वैल्यू वन होता है, तो ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट होगा। इसे भी सॉल्व कर सकते थे। क्वेश्चन नंबर सोलह में कहा गया किसी धन में कहा गया है किसी धनराशि पर पहले आठ वर्ष के लिए सेवन पॉइंट टू फाइव प्रतिशत, अगले छह वर्ष के लिए एट पॉइंट फाइव परसेंट और अंतिम चार वर्ष के लिए सिक्स पॉइंट फाइव प्रतिशत की साधारण ब्याज मिलता है। यदि इन ग्यारह वर्षों के दौरान अर्जित कुल ब्याज पैंतीस हजार एक सौ था तो निवेश की गई कुल राशि कितनी होगी। देखिए आठ वर्ष के लिए सेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट से ब्याज लग रहा है कितना परसेंट होगा, आठ सौ छप्पन, छप्पन और ये हो जाएगा दो अंठावन परसेंट प्लस छह वर्ष के लिए साढ़े आठ परसेंट मतलब ये कितना होगा सत्रह या इक्यावन percent plus six point five percent चार के लिए मतलब तेरह दूनी छब्बीस परसेंट। ठीक है, टोटल कितना परसेंट हो जाएगा ये, तो ये जाएगा एक सौ नौ प्लस छब्बीस, एक सौ पैंतीस परसेंट। यही एक सौ पैंतीस परसेंट कितना दिया है आपको पैंतीस हजार, ये मतलब पैंतीस हजार कितना दिया है एक सौ। ठीक है, एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका पैंतीस हजार एक सौ बट्टे एक सौ पैंतीस। सिंपल है, अब इसको आप डिवाइड कीजिए। देखिए आठ एक नौ से काटिए तो नौ एक नौ पच्चीस, पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस, नौ तिया सत्ताईस, नौ नौ इक्यासी और डबल जीरो। ठीक है, पंद्रह से डायरेक्ट काट लेते हैं, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह छक्का नब्बे। ठीक है, मतलब दो सौ साठ, एक परसेंट का वैल्यू कितना है दो सौ साठ, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू हमें निकालना है। हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना होगा दो सौ साठ पे डबल जीरो, मतलब छब्बीस हजार निवेश की गई राशि थी। क्वेश्चन नंबर सत्रह में देखेंगे, कहा गया है पंद्रह व्यक्ति का औसत भार वन पॉइंट टू के जी बढ़ जाता है यदि उनमें से एक व्यक्ति जिसका भार इक्यावन के जी है को एक नए व्यक्ति से बदल दिया जाता है तो नए व्यक्ति का भार कितना होगा। देखिए एक पॉइंट दो के जी औसत भार में बढ़ने का मतलब ये हुआ अगर पंद्रह आदमी है तो हर एक पंद्रह व्यक्ति का जो, जो वजन में, वजन में कितना की वृद्धि कर देगा, वन पॉइंट टू के जी की वृद्धि करेगा। हर एक पंद्रह व्यक्ति में वन पॉइंट टू के जी की वृद्धि करेगा। तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये जगह तीस छक्का कितना हो जाएगा अट्ठारह, मतलब अट्ठारह जो है केजी क्या होगा, जो उसका भार था पहले उससे क्या होगा वह ज्यादा होगा। पहले भार था इसका इक्यावन किलो, तो इक्यावन किलो के स्थान पर इसको अगर अठारह किलो एक्स्ट्रा और करेगा तब जाके उसके औसत भार में वन पॉइंट टू केजी की वृद्धि कर देगा। मतलब ये कितना होगा सिक्सटी नाइन केजी की वृद्धि होगी, मतलब नए जो व्यक्ति होगा उसका जो भार होगा सिक्सटी नाइन केजी होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में कहा गया है पांच सेंटीमीटर सात और ग्यारह सेंटीमीटर विमाओं वाले एक घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। सिंपल है, two into L into B, यानी कितना होगा सात पाँच पैंतीस प्लस बी इंटू एच मतलब बेस इंटू हाइट सत्तर।
plus height into size होगा ये, मतलब एल इंटू एच, ये कितना हो जाएगा पचपन। इस सभी को जोड़ के दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा आपका नब्बे, नब्बे में ये जोड़ देंगे सत्तर तो कितना होगा एक सौ सड़सठ इंटू दो, तो कितना हो जाएगा चौदह और ये हो जाएगा बत्तीस एक तैंतीस, तीन सौ चौंतीस स्क्वायर यूनिट। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कहा गया है निम्नलिखित में कौन संख्या नौ से विभाजित है। नौ से विभाजित का रूल क्या है, जो संख्या है उस संख्या का जो डिजिट होगा उसका सम वह नौ से डिविजिबल है, तो वह संख्या टोटल क्या होगा नौ से विभाजित होगा। तो सिंपल है, आठ तीन ग्यारह छह सत्रह एक अठारह, मतलब इस संख्या का योग कितना होता है अठारह होता है, अठारह का नौ से विभाजित है, इस तरह ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होगा। बाकी ऑप्शन को चेक कीजिएगा तो सभी क्या होगा आठ से नौ से विभाजित नहीं है। मेन है कि आपको नौ से विभाजन का रूल पता होना चाहिए। अगला सवाल देखिए, कहा गया है कौन सा कथन असत्य है, त्रिभुज का केंद्रक प्रत्येक माध्यिका को दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करती है। देखिए कोई त्रिभुज है, इसका अगर कोई माध्यिका है तो सभी साइड को एक रेशियो दो रेशियो मतलब दो रेशियो एक या फिर रेशियो दो रेशियो एक में विभाजित करती है, ये कथन आपका सत्य है। परिकेंद्र उस वृत्त का केंद्र है जो त्रिभुज के परितः बनता है। देखिए त्रिभुज के परितः जो बनता है ये जो होगा उसका क्या कहलाएगा, इनसेंटर या फिर परिकेंद्र कहलाता है। अंतः केंद्र एक त्रिभुज के कोण समद्विभाजकों को संगमिति का बिंदु है। देखिए जो इंटरनल जो एंगल है, जो त्रिभुज का जो जो समद्विभाजक होगा, ये जो एंगल का जो समद्विभाजक होगा उसी का क्या होगा, इस जो मीटिंग पॉइंट होता है। तो सभी के तीन चार ऑप्शन, ये एक दो तीन जो है, एक first option second option fourth option correct है। थर्ड में कहा गया अंतः केंद्र पर किसी भी भुजा से बना कोण हमेशा विपरीत शीर्ष से नब्बे डिग्री से अधिक होता है। मतलब देखिए ट्रायंगल ये है, तो इस दोनों जो एंगल से मान लेते हैं अगर एंगल ये एक्स बनता है तो ये जो है एक्स जो है, एक्स जो है हमेशा क्या होगा, ये जो एंगल होगा इससे क्या होगा हमेशा 90 डिग्री अधिक होगा। ऐसा नहीं होता है जो एक्स का जो वैल्यू होगा, ये जो एंगल होगा ये क्या होगा, इस एंगल से 90 डिग्री प्लस जो एंगल होगा, मान लेते हैं अपोजिट वर्टेक्स अगर ये ए है तो एंगल ए के हाफ के बराबर होता है। समझ गए, एंगल जो एक्स होगा 90 प्लस जो अपोजिट एंगल के से अधिक नहीं होगा, एंगल का हाफ से अधिक होगा, 90 डिग्री अधिक होगा। तो ऑप्शन नंबर तीन इनकरेक्ट इनकरेक्ट है। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस में, इसको देखिए x is greater than zero, x power four plus one बट्टे x power four equal to एक सौ बयालीस दिया है, तो निकालना है आपको x power seven plus one बट्टे एक्स पावर सेवन। अगर इसका वैल्यू निकालने के क्या निकालना पड़ेगा आपको, एक्स क्यूब प्लस वन बट्टे x cube into x four plus one बट्टे x power four minus x plus one बट्टे एक्स। ठीक है, इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका जो आंसर निकालना है वो आ जाएगा। सबसे पहले हमें एक्स ये जो दिया x power four plus one बट्टे एक्स पावर फोर, इसको हमें निकालना पड़ेगा क्या, एक्स प्लस वन बट्टे एक्स, तो हमें यहाँ से निकलेगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बट्टे एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, root under one forty four मतलब ट्वेल्व। एक्स प्लस वन बट्टे एक्स वैल्यू कितना जाएगा, रूट अंडर फोर्टीन। हमें निकालना हो पहले एक्स क्यूब प्लस वन बट्टे एक्स क्यूब, इसका वैल्यू कितना जाएगा, तो चौदह, इसका whole cube minus three root under fourteen, ये जगह चौदह मतलब ग्यारह रूट अंडर फोर्टीन, ग्यारह रूट अंडर फोर्टीन ये हो जाएगा। अब इस सारे वैल्यू को हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे, तो देखिए इसका वैल्यू हो गया ग्यारह root under fourteen into one ninety six, sorry one forty two, इसका वैल्यू वन फोर्टी टू दिया है तो वन फोर्टी टू माइनस इसका वैल्यू आपको दिया है रूट अंडर फोर्टीन।
सिंपल है। तो देखिए आप एक चीज को देखिए, सभी का यूनिट डिजिट क्या है, डिफरेंस है। रूट अंडर फोर्टीन को आप ले लीजिएगा कॉमन, ठीक है, रूट अंडर फोर्टीन को कॉमन ले लेते हैं तो देखिए तो ग्यारह को हमको गुना करना है एक सौ बयालीस से और माइनस वन करना है, मतलब दो को एक से मल्टीप्लाई करेंगे यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा दो, फिर यहाँ वन माइनस करेंगे तो यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए वन। वन यूनिट डिजिट वाले ऑप्शन सिर्फ थ्री में दिया है, बिना कैलकुलेट किए हुए भी ऑप्शन नंबर थ्री को क्लिक करके आगे आप बढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्रिग्नोमेट्रिक है, sine fifty degree plus theta minus cos forty degree minus theta का मान ज्ञात करना है। जब कभी भी साइन कॉस में दिया हुआ हो और माइनस है और दोनों एंगल का सम 90 डिग्री दिया हुआ होता है तो सीधा आपको जीरो आंसर करना होता है, बिना कुछ सोचे समझे आप जीरो आंसर पिक कर सकते हैं। कई बार हम बता चुके हैं, फिर भी इस सभी इस सवाल को हम सॉल्व करते हैं बेसिक से। देखिए साइन इसको हम लिख सकते हैं 90 degree minus forty degree plus theta minus cos forty degree minus theta, ये तो है एज इट इज, इसको हम छोड़ देते हैं। तो ये देखिए ये जो जितना है उतना ही रहे, कोई अंतर नहीं आएगा। देखिए sine ninety degree minus theta क्या लिखेंगे, कॉस थीटा, मतलब कॉस ये कितना होगा थीटा माइनस फोर्टी डिग्री, ये थीटा माइनस फोर्टी डिग्री, फिर माइनस कॉस, इसको हम थीटा माइनस फोर्टी डिग्री लिख सकते हैं क्योंकि कॉस के एंगल में अगर माइनस कॉमन लेंगे तो पॉजिटिव आएगा, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, मतलब ये क्या जाएगा कैंसिल, मतलब ये आ जाएगा पूरा आपको जीरो, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, मान लीजिए कि पी क्यू आर और S T U A S A मतलब एंगल साइड एंगल के तहत सर्वांगसम है, तो पी की एंगल पी क्यू का वैल्यू साठ दिया है, angle angle P R Q का वैल्यू दिया है तीस डिग्री, तो angle S T U is equal to sixty degree, तो एंगल टी एस यू का मान ज्ञात करना है। देखिए पी क्यू आर जब कभी भी कोई एंगल सर्वांगसम है इसका मतलब क्या हो जाएगा, वह उसका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल कॉरस्पॉन्डिंग साइड सारे के सारे क्या होंगे, इक्वल होंगे। देखिए ये मान लेते हैं हमारा पी क्यू आर है तो ये हो जाएगा एस टी यू, ठीक है। देखिए एंगल क्यू का वैल्यू आपको दिया है साठ डिग्री, एंगल आर का वैल्यू आपको दिया है तीस डिग्री, ठीक है। तो angle S T U, angle S T U का वैल्यू दिया हुआ है आपको साठ डिग्री, हम आपको निकालना है एंगल एस का वैल्यू। देखिए ये जो एंगल होगा वही क्या होगा, एस का वैल्यू होगा, ये कितना होगा 90 डिग्री, क्योंकि क्या तीनों एंगल सब 90 डिग्री एक सौ अस्सी होता है, तो 30 और 60 ये दे दिया तो 90 डिग्री होगा, तो ये अगर 90 है तो एस भी क्या होगा 90 डिग्री होगा। ये सिंपल है, बेसिक है, question number option number three correct होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस में सेकंड लास्ट सवाल है, कहा गया ए और बी एक कार्य को क्रमशः बारह और अठारह दिन में पूरा कर सकता है। ए शुरुआत करते हुए यदि वे बारी बारी से कार्य को करते हैं तो कितने दिन में कार्य समाप्त हो जाएंगे। देखिए ए काम को बारह दिन में, बी काम को अठारह दिन में करते हैं, दोनों का हम पहले एलसीएम ले लेंगे, इसका एफिशिएंसी तीन हो जाएगा और बी की क्षमता कितनी हो जाएगी दो। दोनों मिले कितने दिन में काम को कंप्लीट करेंगे, देखिए एक दिन में पहले कौन काम करने आएंगे, ए आएंगे, मतलब तीन यूनिट कर देंगे, फिर क्या आएंगे बी आएंगे, दो यूनिट कर देंगे। ये मतलब क्या हो जाएगा आपका दो दिन का काम होगा, कितना पांच यूनिट क्या हो जाएगा, ये दो दिन के काम हुए। हमें क्या करना है, आपको निकालना है छत्तीस यूनिट, तो हमें जो है दो दिन में पांच यूनिट हो रहा है, तो अगर मान लेते हैं इसको ये सात दिन में सात पैंतीस।
सात दिन में कितना यूनिट काम कंप्लीट हो जाएगा आपको, पैंतीस यूनिट, मतलब चौदह दिन में क्या होगा, पैंतीस यूनिट काम हो जाएगा आपका कंप्लीट। ठीक है, अब नेक्स्ट डे क्या होगा, छत्तीसवें दिन ए आएगा। ठीक है, ए की क्षमता कितनी है, तीन, का हमारे पास बचा हुआ है कितना है, छत्तीस माइनस पैंतीस, मतलब एक बट्टे तीन हमारे पास एक यूनिट काम बचा हुआ है। इसको क्या है, ए जो है इसको एक बट्टे तीन दिन में कंप्लीट कर देगा, मतलब टोटल चौदह पूर्णांक एक बट्टे तीन समय इसको लगेंगे पूरा होने में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, मतलब ये सवाल लास्ट है। X plus Y plus Z का वैल्यू दिया हुआ चार, X square plus Y square plus Z square value दिया है बारह, आपको निकालना है X Y plus Y Z plus Z X का मान ज्ञात करना है। ठीक है, सिंपल है, देखिए X plus Y plus Z का होल स्क्वायर को पता है, X square plus Y square plus Z square plus two X Y plus Y Z plus Z X ही होता है। हमें इसका वैल्यू दिया है, मतलब ये जगह सोलह, इसका वैल्यू दिया हुआ है बारह, is equal to two into X Y plus Y Z plus Z X ये होगा। यह जाएगा इधर माइनस में कितना जाएगा, चार, चार बट्टे दो मतलब दो, ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। इस तरह से आपके सारे पच्चीस के पच्चीस सवाल कंप्लीट हुए। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया हुआ और ये आपके लिए हो हेल्पफुल हुआ हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।